दोस्तों नमस्कार मेरा नाम सुनेल महता आज की टुट्रियर में मैं आपको ये बताऊंगा पपेट वाप को और साथ ही साथ एक सब्जेक्ट का हेर सेलेक्शन कैसे करते हैं वो सारी चीजें इस वीडियो में आज हम देखेंगे एक्जामपल के लिए मेरे पास ये फोटो है जब भी हम बच्चे का फोटो सूप करते हैं उसमें एक चीज़ दिखत ये आती है वो कभी गर्दन को बाया करता है, कभी देहना करता है, कभी जुका देता है, कुछ भी करता है तो हम क्या करेंगे, उस फोटो को कैसे ठीक कर सकते हैं इस पिक्चर का हैर पार्ट को भी स्लेक्शन अच्छे प्रकार से सीखेंगे इन आज सॉटकट मेथल दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, इस सब्जेक्ट को स्लेक्शन करना है और यहां से स्लेक्ट सब्जेक्ट पे क्लिक किजिए एक बेसिक स्लेक्शन हमके पास आजाती है यहां स्लेक्ट एंड मास का ओप्शन इस पे क्लिक कर दीजिए यहां पर तूल दिया हुआ है Refile Age Brush Tool कुछ नहीं करना है जूम कीजिए और यहां से Hair Parts परों ऐसे एक दो बार चला दीजिए इस ते बार कुछ नहीं करना है सीधा नीचे आईए और यहां Conterminate Color है इस पर किलिक करतेजिए और यहां Output में New Layer With Layer Mask किलिक करतेजिए दोस्तों यह आपने देख लिया आपका Selection हो गया एक काम किजिए यहां से पीछे में Background Color लेके आप चेक किजिए देखे Hair Parts का Selection कितनी अच्छे से हुआ आप चाहते हैं थोड़ा और Hair आजाए कुछ मत किजिए इसे को Duplicate किजिए यह तीनों को Selection किजिए CTRL E से मिर्श करतेजिए हम चाहते हैं कि इसको अदम सिधा खड़ा करें आप करना क्या है Edit में चाहिए यहां एक Cool है दोस्तों ध्यान दीजिए Puppet Warp Toad इस पर क्लिक करतेजिए हम चाहते हैं यहां तक Position ठीक है इसके उपर का Position चाहते है तो सिधा हो देखा आपने कितना इजी तरीके से हम किसी भी फोटो को ट्यारा खड़ा है तो उसको सिधा कर सकते हैं उमीद करते हैं आज के वीडियो आपको समझ आया इस टूल का यूज कीजिए और अपने स्किल्स को बढ़ाते रहिए